इसका आवम लोग पॉलेंगे क्या वोलेंगे इसका आचाए कि रिडिक्शन इस्टेप गो WeChat ये क्या था कर्वाप्चिनेशन फॉस्टेप था ये से केरश हब क्या हुा हुआ हम दो यू जू बहुंब सकते हैं कि एक उलिकी बेंट करेगा तो उस से एहां पर हम जो बनेंगे चुछी में जो glucose बन रहा हो किस carbon से बना हो है carbon dioxide का carbon से बन रहा है तो अगर एक carbon dioxide है तो यह क्या करें हम उपकोंद बोलेंगे तो 6 में तो 6 एक कारवन की साथ दूसरा कर पांचमा चयों की साथिसे पांचमा का ओंस makes बोलें की लिए हम लोग बोलेंगे कितना carbon dioxide molecule चाहिए हम लोग बोलेंगे six carbon dioxide molecule चाहिए क्योंकि carbon dioxide molecule कही carbon क्या बनाता है bulbose को बनाता है इसका मतलब याद रखना है इसका मतलब यह cycle जो चल रहा है यह cycle इसका मतलब हम लोग बोलेंगे six times क्या होगा इस cycle को चल रहा बड़ेगा तब चाहिके क्या होगा हम लोग बोलेंगे इसलिए हम लोग क्या करेंगे सब को six से क्या करेंगे हम लोग बोलेंगे multiply करेंगे क्या हम लोग बोलेंगे six molecule लेके चलेंगे हम लोग जितना भी आर्यू बिट्वी भी है चाहिए carbon dioxide भी हम लोग सब क्या करेंगे six molecule लेके चलेंगे क्योंकि carbon पर वे कितना carbon होता हम लोग बोले हैं चलते हैं क्यों इस लिए इसलिए चलते हैं कि आपकर काश्म को देखियेगा और गुल्कोस मॉलेकुल बन सके हैं तीक है इस ही आपर 6 लिखते है कि क्या होगा कि एक गुल्पोस मॉलेकूल में हल्म होता है कि एक मिल्पोस मॉलेकूल कोगा spor के लिए हम लिये कितना carbon dioxide चाहिए होगा इस ही लिए हम लिएप चाहिए उड़ मॉल्पाय लिया किरते हैं समीचा हुआ को यहां पर कितना करबन डाकसइड लेंगे ना हम लोगे लेंगे तो एक करबन डाकसइड को पकड़ने के लिए एक हां यूबित्री मॉलेक्यूल तो तो 6 carbon dioxide को पकड़ने के लिए कितना रूविपय मॉलेक्यूल होगा हमें बोलेंगे 6 रूविपय मॉलेक्यूल होगा तीक है यह ची समझ मारा है तो अब देखिए अब भावलोग बोलेंगे 6 रूविपय मॉलेक्यूल होगा तो जब यह दोनों combine कर दो कितना intermediate compound बनेगा तो तो देखिए कितना intermediate compound बनेगा मैं यहां पर इसको मिटाद़ रूआ मैं यहां पर बतारों ठीक है देखो इसको मिटारों यहां पर बतारों ठीक है एक carbon dioxide गो पकड़ेगा तो सबसे फेले एक carbon dioxide जो मालों कि एक carbon dioxide का carbon है तीक है एक carbon dioxide का carbon है इसको पकड़े वाला molecule क्या से अम लग बोलेंगे R U BP molecule हैना देख्वं ठीक अगर एक carbon dioxide होगो तो इसको पकड़ेगा हम लोग बोलेंगे 12345 ठीक है यह पहला यह बनेगा intermediate compound एक carbon dioxide रहेगा तो इक यह पर कितना इंटर्मिडियेट कंपाउंड बनेगा हम बोलेंगे 6 अनस्टेबल क्या बनेगा इंटर्मिडियेट कंपाउंड बनेगा इसको मैं ऐसे करके समझा रहा हूं तीक है यहां पर देखे यह वाले यह फॉस्पेट है यह फॉस्पेट है यह फॉस्पेट यहां पर फॉस्पेट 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 यह क्या चीज़ हम लग बोलेंगे क्या चीज़ है तो अगर एक carbon dioxide एक आपको से माइड करेगा तो यह पहला वाला इसको मैं ऐसे लिखा रहा है इसको मैं एसे समझ में आया होगा ठीक है अब जो इस इंटर्मिडिट अनस्टेबल कमपाउंड जो बनेगा तो सारा का सारा क्या होगा होगा हम लोग उसका हाईटो इसओ तो एक अनस्टेबल इंटर्मिडिट कमपाउंड से मलें के मैं फोस्त इसतेबल यह बनेगा, कंबाउट यिस होगा ऐसे घ्म यह यहां से पहले होगा इसको मैं यसे दिखाते हैं कि समझ जाएगे, तिक है? यह को क्या चाहिए इंटर्मिटीड कंपाउद हैना, शिक्सिंटर्मिटेड कंपाउद हैना? यह रहा हम जो. यह रहा हम पर इसका हईड्रोडिसिस हो इसे लगे तो, तो यह हम बेछ विश है विद्धी होगा इसका मझा हम भूलेंगे क्या होगा 12 क्या बनेगा क्या बनेगा क्या बनेगा 3 क्या चीछ फोस्फोग्लिसरी केसिड बनेगा सिंपल है कुछ नहीं किया में आप ठीक है इसके ब यह तो समय क्या हो बेस्ब थेक्या आप आप डीकिए अब आप रिंद्ध करता बूसरा क्या बोलेंगे क्या चीछ जींगे क्या बोलेंगे एक रिंदक्षण इस जिए ठेकर इसके चिए 12 को बंडेंगे 3 फॉस्फोग्लिसरीक एसिद बना ठीके 1 2 345 6 7 8 9 10 11 12 तो आप यह 12 to 3 phosphoglycery case, तो सबका क्या होगा, आम लोग बलेगे, आप फोस्फोराइशन होगा ना, ठीके, सबका phosphorylation होगा, तो सब में क्या होगा, एक एक क्या होगा, फोस्फफट जुडेगा, रहे तो मैं एक कारण का दिखा था तो दो दिखा था, ठीके, तो सब में क्या ह हम लोग बनेगे क्या हो कि Big one three fosphapeet कितना बनेगा बनेगा 12 क्या बनेगा इसको मैं यहाँ पर लिख्राँ हो जेखा हूं यहां पर लेख्रा हूं 13-bass phosphoglyceric acid बनेगा कितना बनेगा हम लोग बनेगे 12 क्या बनेगा 13-bass phosphoglyceric acid असे निकरां 12 को यहां पर तो समझ भा रहा हो बितकुली तो बहुत असान है तो अब 12 अगर 13-bass phosphoglyceric acid बनेगा तो एक में कितना phosphate जोड़ रहा है एक में कितना ATP लगेगा 12 ATP लगेगा 12 ATP लगेगा याद रखना है 12 ATP लगेगा एक ATP से हम लोग बनेगे 1 3-bass phosphoglyceric acid में लगा लेकिन मेने पास कितना बना हम लोग बने 3-bass phosphoglyceric acid से 1-bass phosphoglyceric acid कितना बना 12-bass बनाना तो 12 क्या होगा क्यूंक पोलेंगे phosphate क्या होगा के about the difference the पॉस्पोग्लिसरीक एसिट में जुड़ेगा तक जाके 1-3-5 पॉस्पोग्लिसरीक एसिट मनेगा तो कितने एटीपी चाहिए होगा 12-30 पी चाहिए होगा थीक है